आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Angular Momentum. अब angular momentum क्या होता है, पहले हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे कि angular momentum होता क्या है। तो सीधी सी बात है, जब बॉडी में रोटेशनल मोशन आएगा तो उस वक्त हम बात करेंगे angular momentum की, ठीक है। अगर बॉडी में लीनियर मोशन है या ट्रांसलेशनल मोशन है तो उस वक्त उस बॉडी का जो मोमेंटम होता है तो हम कहते हैं उसका मोमेंटम जो है वो लीनियर मोमेंटम है। तो अगर बॉडी में रोटेशनल मोशन है तो उस वक्त हम बात करते हैं angular momentum की। क्यों? क्योंकि बॉडी जो है वो जब मूव करती है एक सर्कुलर पाथ पे मूव करेगी, क्योंकि रोटेशनल मोशन है तो that means कहीं ना कहीं एक सर्कुलर पाथ पे मूव कर रही है। तो, तो क्या होगा कि जब बॉडी रोटेशनल मोशन में होगा तो that means उसका वो जब भी मूव करेगी सर्कुलर पाथ पे तो उसका कुछ ना कुछ एंगल बनेगा, ठीक है। तो तभी जाके हम इसको कहते हैं angular momentum, ठीक है। तो क्या कहता है कि consider a rigid body rotating about a given axis with a uniform angular velocity. एक रिजिड बॉडी लो जो रोटेट कर रही है एक एक्सिस के इर्द गिर्द विद यूनिफॉर्म एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है। उसकी वेलोसिटी जो है वो यूनिफॉर्म है, एक जैसी है, ठीक है, जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया रेडियस ऑफ गायरेशन में या मोमेंट ऑफ इनर्शिया में। Let the body consist of mass m1, m2, m3, mn at perpendicular distances r1, r2, r3, rn respectively from the axis of rotation. हमने ऑलरेडी डिस्कस किया मोमेंट ऑफ इनर्शिया में या रेडियस ऑफ गायरेशन में कि हम एक बॉडी लेते हैं, उसके कुछ पार्टिकल्स की बात करें हम m1, m2, m3 की, जो एक परपेंडिकुलर डिस्टेंसेस पे हैं, ठीक है, उस एक्सिस से, और वो परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है r1, r2, r3, rn, ठीक है, जो हमने फिगर भी दिखाई हुई है। तो ये हमारे पास फिगर है, ये रहा एक पार्टिकल, ये दूसरा, ये तीसरा, ठीक है। तो ये कुछ परपेंडिकुलर डिस्टेंसेस पे हैं R one, R two, R three पे, ठीक है। तो क्या कहता है कि as the body is rigid angular velocity of all the particle is same. जैसे कि हमने ऑलरेडी डिस्कस किया रेडियस ऑफ गायरेशन में कि अगर बॉडी रिजिड है तो that means उन पार्टिकल्स की एंगुलर वेलोसिटी जो होगी वो सेम होगी, ठीक है। अब एंगुलर वेलोसिटी सेम क्यों होगी, तो वो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया कि एक सर्कुलर पाथ पे जब बॉडी मूव करेगी, ठीक है, तो मान के चलते हैं हम कि यहाँ पे एक पार्टिकल है, अब ये यहाँ से मूव हुआ यहाँ तक, ठीक है। तो मैंने पिछले टॉपिक में भी कहा था कि यहाँ से हम अगर इसका एंगल निकालें तो हमारे पास मान के चलो कि फिफ्टी डिग्री निकला हमारा ये एंगल यहाँ से यहाँ तक जो बॉडी ने मूव किया, ठीक है। अब हम दूसरे पार्टिकल की बात करें तो वो पार्टिकल मान के चलो यहाँ पे है, ठीक है, वो यहाँ से मूव होगा तो यहाँ पे, ठीक है, तो that mean ये डिस्टेंस उसने कवर किया, तो ये एंगल कितना होगा, तो ये एंगल भी फिफ्टी होगा, तो ये एंगल भी फिफ्टी होगा, तो दोनों एंगल क्या होंगे, फिफ्टी होंगे। तो that means उनकी एंगुलर वेलोसिटी जो है पार्टिकल्स की वो सेम है, ठीक है।
However, as the distance of the particle from the axis of rotation are different, their linear velocities are different. लेकिन लीनियर वेलोसिटीज़ उनकी अलग अलग होंगी, जो पिछले टॉपिक में ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है कि जब हम लीनियर वेलोसिटी की बात करें तो वो अलग अलग आएगी। क्यों? क्योंकि डिस्टेंस में डिफरेंस आ रहा है कि तो अगर हम लीनियर वेलोसिटीज़ की बात करें तो अगर इस पार्टिकल की बात करें तो इसने इतना डिस्टेंस कवर किया, ठीक है? लेकिन अगर इस पार्टिकल की बात करें तो ये सिर्फ इतना डिस्टेंस कवर करेगा, ठीक है? लीनियर वेलोसिटीज़ की बात हो रही है तो तो अगर इस बॉडी ने इतना डिस्टेंस कवर किया that means इसकी वेलोसिटी ज़्यादा है, और इसने उसी टाइम में थोड़ा कम डिस्टेंस कवर किया तो that means इसकी वेलोसिटी क्या है, कम है। तो हमने कहा कि एंगुलर वेलोसिटीज़ क्या होंगी, सेम होंगी, लेकिन लीनियर वेलोसिटीज़ अलग अलग होंगी इन पार्टिकल्स की, ठीक है। फिर क्या कहता है कि if v one, v two, v three, v n are the linear velocities of the respective particles, then अगर v one, v two, v three उन पार्टिकल्स की लीनियर वेलोसिटीज़ हैं, इन पार्टिकल्स की जो हमने यहाँ पे लिया मान के चलो, ठीक है, जो पार्टिकल्स हमने यहाँ पे लिए मान के चलो एम वन और ये रहा एम टू और ये रहा एम थ्री, ठीक है, तो इनकी लीनियर वेलोसिटी जो होंगी वो हम मान के चलेंगे v one, v two, v three और गोज टू वी एन, ठीक है। तो उस वक्त क्या होगा कि we one किसके बराबर होगा, we one होगा आर वन ओमेगा के बराबर, v two is equal to R two omega के बराबर, v three is equal to R three omega के बराबर। सेम इसी तरीके से जब हमने रेडियस ऑफ गायरेशन में निकाला था, एक्सेलरेशन निकाला था किसके बराबर, A is equal to R one alpha के बराबर निकाला था, ठीक है। तो अगर हम ए वन की बात करें तो R one alpha, R two, अगर ए टू की बात करें तो are to alpha, इसी तरीके से निकाला था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लीनियर वेलोसिटी जो है वो डिपेंड करती है इस पोजीशन वेक्टर पे, जितना परपेंडिकुलर डिस्टेंस ज़्यादा होगा उतनी लीनियर वेलोसिटी ज़्यादा होगी, ठीक है। तो इसलिए हम v one is equal to R one omega लिखेंगे, और ओमेगा क्या है, एंगुलर वेलोसिटी है, ठीक है। आर वन पोजीशन वेक्टर जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है और ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी। तो the linear momentum of particle of mass m one, तो लीनियर मोमेंटम क्या आएगा किसका, एम वन का क्या आएगा, P one is equal to M one V one, mass into velocity होता है मोमेंटम, ठीक है। तो एम वन तो सेम ही रहने वाला है, लेकिन we one की वैल्यू हम ये वाली पुट करेंगे, ठीक है। तो क्या आएगा, आर वन ओमेगा आएगा। The angular momentum of this particle about the given axis, तो Angular Momentum क्या आएगा, तो जैसे कि हमने बात की, अगर हम बात करें टॉर्क की, तो टॉर्क लिखा हमने tau is equal to R into F, ठीक है। क्यों? क्योंकि टॉर्क को हम क्या कहते हैं, मोमेंट ऑफ फोर्स कहते हैं, और Angular Momentum को हम मोमेंट ऑफ मोमेंटम कहते हैं, ठीक है। तो मोमेंट ऑफ मोमेंटम कैसे निकलेगा, तो इसको हम एल या जे से डिनोट करते हैं, तो यह आएगा आर इंटू पी, ठीक है।
तो आर किसके बराबर? आर इंटू एफ के बराबर, और Angular momentum किसके बराबर? आर इंटू पी के बराबर। तो हमने लिखा यहाँ पी इंटू आर, ठीक है। अब पी किसके बराबर? M one R one omega के बराबर, जो ऑलरेडी यहाँ पे निकाला हुआ है हमने, ठीक है, और आर वन सेम रहने वाला है, ठीक है। तो क्या होगा, सेम जैसे पिछले पिछले टॉपिक में हुआ कि एम वन तो सेम ही रहने वाला है, आर वन और आर वन को हम प्रोडक्ट करें निकालें तो क्या आएगा, आर वन का स्क्वायर आएगा और ओमेगा का ओमेगा, ठीक है। तो ये निकला एक पार्टिकल का Angular momentum. तो इसी तरीके से हम बाकी का भी निकाल सकते हैं। तो वही हमने लिखा है कि similarly angular momentum of other particles of the body about the given axis are M two R two का square omega, M three R three का square omega, M N R N का स्क्वायर ओमेगा, ठीक है। तो angular momentum of the body about the given axis, तो Angular momentum कैसे निकाल सकते हैं हम पूरी बॉडी का, तो उसको हम डिनोट करेंगे एल से। तो क्या आएगा, एल इज इक्वल टू, तो हर एक पार्टिकल का हमने निकाला Angular momentum, तो एम वन का ये आया, एम टू का एम वन आर वन का square omega, M two R two का square omega, M three R three का स्क्वायर ओमेगा और goes to M N R N square omega, ठीक है। और उसके बाद हमने क्या किया, ओमेगा को हमने कॉमन निकाला, हर एक टर्म के साथ था तो कॉमन निकाला, और अंदर क्या बचा, एम वन आर वन का square, M two R two का square, M three R three का स्क्वायर और goes to M N R N का स्क्वायर, ठीक है। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, अब ये वाली टर्म जो है M one R one, M two R two, M three R three, M N R N, तो इनकी हम समेशन निकालें तो क्या आएगा, क्या है कि L is equal to iota is equal to one to N M iota R iota का स्क्वायर और ओमेगा बाहर से, ठीक है। तो हमने ऑलरेडी निकाला कहाँ पे, मोमेंट ऑफ इनर्शिया में हमने निकाला कि आई की वैल्यू इसके बराबर निकाली थी, ठीक है। तो इसको हम आई के बराबर लिख सकते हैं, तो हम लिख सकते हैं L is equal to I omega, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि thus angular momentum of a body about a given axis is the product of angular momentum. किसी भी बॉडी का Angular momentum जो है वो है क्या, वो प्रोडक्ट है, किसका प्रोडक्ट है, product of moment of inertia and angular velocity of the body about that axis. उस बॉडी की उस एक एक्सिस के इर्द गिर्द जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा और उसकी एंगुलर वेलोसिटी होगी, उसके प्रोडक्ट के बराबर उस बॉडी का Angular momentum हमारे पास निकलेगा, ठीक है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक Angular momentum.